नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस शो में जिसका नाम है प्रभाग की बात, रिपोर्टर ज़ोया के साथ, यानी कि मेरे साथ। और आज हम मौजूद हैं नागपुर के डिप्टी सिग्नल में, जो कि प्रभाग 24 के नाम से जाना जाता है। और आज हम मिलेंगे उसी प्रभाग की सेविका, नगर सेविका से, जिनका नाम है सरिता जी कावरे। और हम उनसे जानेंगे कि बतौर नगर सेवक उन्होंने इस प्रभाग के लिए क्या क्या कार्य किए हैं। तो आइए मेरे साथ। नमस्कार, आज हम मौजूद हैं डिप्टी सिग्नल के प्रभाग 24 में और इस वक्त हमारे साथ मौजूद है उसी प्रभाग की नगर सेविका सविता जी कावरे। तो मैं सविता जी से ये जानना चाहती हूँ कि सविता जी, आपने नगर सेवक के बतौर आपके प्रभाग में क्या क्या कार्य किए हैं अब तक?
मैडम, जब 2012 में पहली बार मुझे भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दी, उस समय हमारा ये विज़न था कि हमारे झोपड़पट्टी वासियों को पट्टा मिले। जो हमारे पूर्व नागपुर के कार्य सम्राट कृष्णा भाऊ खोपड़े, इनके अथक प्रयासों से पट्टे वाटप का वितरण लगभग 70% अभी तक के हो चुका है। लेकिन हमारी जो बस्ती में जो समस्याएं भी है उस समय थी, लेकिन आज लगभग हमने 80% उस समस्या को हल किया है। हमने जगह जगह पे सीमेंट रोड बनाया है। साखरकरवाड़ी में अभी भी सीमेंट रोड का काम चालू है। जानकी नगर में उद्यान बनाया है, जहां लोगों की डिमांड थी। वह एक खुला मैदान था, वहां पे अतिक्रमण हो गया था, ट्रक वाले वहां पर अपने गाड़ी वगैरह लगा देते थे, तो लोगों की डिमांड थी कि वहाँ पर एक अच्छा गार्डन बने, तो वह भी हमने गार्डन बनाया। एक सुंदर सा गार्डन वहाँ पर है। और लगभग इन 10 साल के कार्यकाल में बस्ती में डिप्टी सिग्नल बाजार चौक से लेके कुम्हार मोहल्ला तक के सीमेंट रोड, छोटू निर्मलकर की लाइन में सीमेंट रोड, ये जो पीछे वाला जो भाग है वहाँ पर भी सीमेंट रोड, और ये जो लगभग हमने कम से कम 3-4 लाइन में सीमेंट रोड का काम हर साल कार्य करवा रहे हैं। और बाजार चौक से लेके तो आदिवासी प्रकाश नगर तक के हमने सीमेंट रोड बनाया है। गोपाल नगर में सीमेंट रोड बनाया है और मिनी माता नगर में भी हमने सीमेंट रोड का कार्य किया है, बनाने का काम। और जगह जगह डिप्टी सिग्नल हो चाहे प्रभाग 24 के अंदर में चिखली, मिनी माता नगर, नेताजी नगर, सुभान नगर, यह सब एरिया आता है। तो चिखली में भी अगर आप जाके देखोगे तो वहाँ लगभग वहाँ पे सीमेंट रोड लगभग बन चुका है। उसके पहले वहाँ पर कुछ कार्य नहीं हुआ था, लेकिन सभी लोगों की मदद से हमने वहाँ पर सीमेंट रोड बनाया है। अभी कुछ दिन पहले डांबर रोड का भी काम वहाँ पर हुआ है। और मिनी माता नगर हो चाहे नेताजी नगर हो, यहाँ पर भी लगभग सीमेंट रोड का काम 70% हो चुका है। और आप सभी, आपको मालूम है कि कुछ साल, 2 साल से कोरोना काल शुरू हुआ था, तो उस कोरोना काल के अंदर में हमने लोगों को यहाँ पर टिफिन वाटप किया। कच्ची विसा पाटीदार भवन में, वहाँ पर कृष्णा भाव खोपड़े इनके नेतृत्व में वहाँ पर खाना बनता था। वह भोजन लाके हम डिप्टी सिग्नल के अंदर में हम लोग बांटते थे। और सिर्फ यही नहीं, उसके पहले हमने जब पहला लॉकडाउन हुआ तो हमने खुद का किचन 1 महीने चलाया और लोगों ने भी बहुत सहायता की, बहुत मदद की। और जो दूसरा लॉकडाउन हुआ उसमें भी हम लोगों ने भोजन वितरण किया है लोगों को। हमारी गरीब जनता भूखे ना रहे, यह हमने ध्यान में रखते हुए हमने लोगों तक के खाना पहुंचाया। जो प्रवासी लोग हैं उन तक भी हमने खाना पहुंचाने का काम किया। इस 10 साल के अंदर में हमने, यह एक ऐतिहासिक रहा हमारा कार्यकाल, जो 2 साल से कोरोना लॉकडाउन यह सब हुआ है। और डिप्टी सिग्नल गोपाल नगर का जो नाला है वह भी बनने वाला है। उसका जो कंपाउंड, उसका जो वॉल है वह पूरा तरह से डैमेज हो चुका है, उसको भी हमने बनाने का प्रयास किया और उसका लगभग उसका भूमि पूजन हो गया है और 1-2 दिन में वह काम भी शुरू होने वाला है। तो इस तरह से प्रभाग 24 के अंदर डिप्टी सिग्नल के अंदर बहुत सारे काम हो गए हैं। ऐसा नहीं है कि 100% काम हुआ है, 80% काम लगभग हो चुका है। जगह जगह पाइपलाइन, डांबर रोड, सीमेंट रोड, यह सब बन के यहाँ पर तैयार हुआ है। और लोगों ने भी हमें काफ़ी मदद की है। उसमें लोगों का ही सहयोग से यह सब हम काम करने में समर्थ रहते हैं।
सविता जी, मेरा ये सवाल है कि क्या अनुभव रहा आपका, आपने राजनीति जैसे क्षेत्र में आपने कदम रखा और बतौर नगर सेवक आप चुन कर भी आई, तो उस दौरान आपको किस किस कठिनाइयों का सामना करना पड़ा?
एक महिला के लिए गृहिणी बनने के बाद में राजनीति में उतरना एक कठिन हो जाता है, लेकिन उस कठिनाइयों का भी हमने सामना किया है। लोग अपनी समस्याएं बताते हैं और कुछ शब्द भी बोलते हैं, उसे भी हमने सहन किया है, क्योंकि महिला है, महिलाओं को यह सब बर्दाश्त करना पड़ता है। खासकर राजनीति में यह सब सहने की क्षमता होनी चाहिए।
आपने 2012 में आपकी शुरुआत हुई, तो उस शुरुआती दौर में आपने इस प्रभाग के लिए सबसे पहले क्या सोचा?
यह जो 2012 में जब हम पहली बार चुन कर आए, पार्टी ने टिकट दी, मुझ पर विश्वास जताया और लोगों का काफ़ी समर्थन रहा। तो हमारा लक्ष्य था कि हमारे झोपड़पट्टी वासियों को पट्टा दिलाना, क्योंकि उसके पहले कई मंत्री आए, कई नगर सेवक आए, सब वादे करके चले गए, लेकिन वह उस वादे को किसी ने पूरा नहीं किया। हमारे कार्य सम्राट कृष्णा जी खोपड़े, पूर्व नागपुर के विधायक, उन्होंने वादा किया था कि हम लोगों को, झोपड़पट्टी वासियों को पट्टा वितरण करेंगे। तो हमने वह कार्य तुरंत प्लेन टेबल सर्वे करके शुरू करवाया और 2012 से लेके तो अभी तक के लगभग 70% लोगों को पट्टा वाटप हो चुका है, उनकी रजिस्ट्री करके मिल चुकी है। जो वैरागढ़वाड़ी परिसर क्षेत्र है, वहाँ पे पानी नहीं आता था। हमारे चुन के आने के बाद में हमने वहाँ पर नया पाइपलाइन डलवाया, जिससे आज लोगों की लगभग समस्याएं ख़त्म हो चुकी है। 24 घंटे पानी अपने डिप्टी सिग्नल के अंदर में आता है और वहीं के उसी एरिया में सीमेंट रोड लगभग बन चुका है। उसके बाजू वाले क्षेत्र साखरकरवाड़ी, वहाँ पर भी त्रिकोणीय मैदान है, त्रिकोणीय मैदान का भी हमने सौंदर्यीकरण करवाया, साथ ही सीमेंट रोड वहाँ पर बनवाया है। और हमारे डिप्टी सिग्नल में एक मैदान है पानी टंकी के बाजू में, वहाँ उसका भी सौंदर्यीकरण हमने माननीय नितिन जी गडकरी इनके फंड से वह कंपाउंड वॉल और स्टेज वह हमने गडकरी साहब के माध्यम से उस कार्य को किया है। साथ ही हमारी बस्ती में सबसे ज़्यादा जो सबसे बड़ी समस्या है वह है सीवरेज लाइन की। सीवरेज लाइन जो सामने में जो पाइप है जो बैठ चुका था, कई वर्ष पुराना पाइप था, वह बैठ चुका था, उसको हमने रिपेयरिंग करवाया है और साथ ही नई पाइपलाइन भी वहाँ पर हमने डलवाया है। रहा सवाल जो पीछे जो दो गली दो घर के बीच में जो लाइन है, उसमें थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, हमारे कर्मचारियों को भी दिक्कत आती है, तो आज भी सीवरेज लाइन की थोड़ी सी समस्या आज भी रह गई है। और लगभग सीमेंट रोड का काम यहाँ भी बन चुका है। चिखली में एक मैदान है, वो उसका भी सौंदर्यीकरण माननीय नितिन जी गडकरी इनके माध्यम से किया है। और चिखली बस्ती, यहाँ भी सीमेंट रोड, डामरीकरण और सीमेंट रोड के साथ में नया पाइपलाइन वह भी हमने करवाया है। लगभग वहाँ भी ऐसे ही समस्या है, जैसे कि सीवरेज लाइन जो है वह लोगों के घर के पीछे में है, तो उसमें काम करने के लिए हमारे जो कारपोरेशन के कर्मचारी हैं उन्हें भी बहुत सारी दिक्कतें आ जाती है, तो इसलिए वह थोड़ी सी दिक्कत वहाँ भी हमें हमारे कर्मचारियों को है। 2012 में हमने कई महिलाओं को, कम से कम 10 बचत गट की महिलाओं को संजय नगर स्कूल में खिचड़ी बनाने का काम वहाँ पर दिया है। तो लॉकडाउन होने की वजह से लगभग 2 साल से खिचड़ी बंद है। हमारी कोशिश यही रहेगी कि हम हमेशा लोगों को हम ऐसे ही अपनी ओर आकर्षित करने की बहुत कोशिश की है और लोगों का काफ़ी समर्थन रहा है। हमारे डिप्टी सिग्नल में सबसे बड़ा RTO office है, जो माननीय गडकरी साहब और देवेंद्र जी के हाथ से भूमि पूजन हुआ है, जो भारत देश का नंबर 1 RTO कार्यालय है। तो वह भी लगभग बन चुका है। आदिवासी प्रकाश नगर है, वहाँ पर भी हमने लगभग सभी पूरे एक नंबर से लेके 16 नंबर तक के गली में वेस्ट वाटर लाइन डलवाया है। गोपाल नगर के बाजू में सीमेंट रोड का काम लगभग हो चुका है और गोपाल नगर में आदिवासी प्रकाश नगर में नाले की जो दीवार है जो लगभग डैमेज हो चुकी है, उसका भी भूमि पूजन हो गया है और कुछ ही दिन में वह काम भी शुरू होने वाला है। यह जो हमारे कार्यकाल रहा, मैं दर्शकों से सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी कि हमने लगभग सभी का कार्य करने की कोशिश की, कुछ हद तक के छूट भी गया होगा, तो वह नए सिरे से काम शुरू करने की कोशिश करेंगे। लोगों ने हमें बहुत समर्थन किया है, क्योंकि इसके पहले जो भी 2012 के पहले जो नगर सेवक रहता था वो दूसरी बार चुन के नहीं आता था, लेकिन 2017 में भी लोगों ने मुझ पर विश्वास जताया और दूसरी बार लगभग जनता ने मुझे चुन कर दिया। इसके लिए मैं सभी का मनपूर्वक धन्यवाद करती हूँ।
तो ये थे हमारे साथ डिप्टी सिग्नल प्रभाग 24 के नगर सेविका सविता जी कावरे, और इन्होंने हमसे कुछ जानकारियाँ साझा की जो नगर सेवक के बतौर उन्होंने प्रभाग 24 के लिए कार्य किए हैं काफ़ी हद तक। तो उन्होंने हमसे ये जानकारियाँ काफ़ी अच्छे तरीके से साझा की। तो आज के इस प्रभाग की बात रिपोर्टर ज़ोया के साथ में इतना ही। आपसे फिर कहीं मुलाकात होगी किसी नए प्रभाग के साथ, नए नगर सेवक के साथ। तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।